हलो केट्स, हमारी आज की स्टोरी है, फस गया हाथ समर एक अच्छा लड़का था, बस उसे एक ही बुरियादत थी, वो मीठा बहुत खाता था, मिठाई और चॉकलिट उसे बहुत पसंद थी उसकी मा उसे हमेशा कहती, समर इतना मीठा मत खाय करो, तुम्हारे दाथ खराब हो जाई है इसी कारण मा ने सभी चॉकलिट टॉफियों को एक जार में छिपा कर रख दिया, ताकि समर अधिक मीठा न खा पाए उस जार का मूँ सक्रा था, और वो मजबूती से बंद भी था एक दिन समर की मा बाजार गई हुई थी, मौका देखकर समर रसोई में गया और उसने उस जार को उठा लिया बहुत प्यास करने के बाद उसने जार का ढकन खोला और जार के सक्रे मूँ में हाथ डाल दिया, फिर उसने मुठी में टॉफिय चॉकलिट भर लिये और हाथ बापस बाहर निकालने लगा, लेकिन हाथ उसमें फज गया वो अपना हाथ बाहर निकालने की कोशिश करी रहा था कि उसकी मा बापस आ रही, उसकी हालत देखकर बोली, समर तुम अपने हाथ में बहुत सारे टॉफिय चॉकलिट लिये हुए हो, बस एक चॉकलिट लो और बाकी को वही व्यार में बापस रखो, तभी तुम अपने हा सरलता से बाहर निकाल लिया, उसे अपनी गलती समझ आ गई थी